मध्य पूर्व के निवासियों के लिए 14 और 15 अप्रैल की रात एक लंबी रात साबित हुई। उस रात ईरान के इजराइल पर ड्रोन और मिसाइल से किए गए हमले ने सबकी नजरें अरब दुनिया के आसमान पर टिका दी। हाल ही में दमिश्क में ईरानी वाणिज्य दूतावास पर हमला हुआ था। इस हमले की जिम्मेदारी इजराइल ने नहीं ली थी, मगर संयुक्त राष्ट्र में आम राय यही है कि इस हमले के पीछे इजराइल का ही हाथ था। पिछले छह महीनों से इजराइल और हमास युद्ध के कारण पूरी दुनिया की नजरें अरब क्षेत्र पर टिकी हुई हैं। इसलिए दुनिया भर में ईरान के इस हमले को बहुत ध्यान से देखा जा रहा था। रात में अलग-अलग समय पर ये हमले किए गए। इजराइल इस हमले के खिलाफ अपने सहयोगियों की मदद से अपनी रक्षा करने में कामयाब रहा। इजराइल की ओर से जारी बयान में बताया गया है कि कुछ ड्रोन और कुछ मिसाइल उसने अपने आधुनिक सुरक्षा प्रणाली की बदौलत मार गिराए हैं, जबकि कुछ को इजराइल की सीमा में आने से पहले ही अमेरिका समेत अन्य दूसरे सहयोगियों की मदद से गिरा दिया गया, उसे नेस्तनाबूद कर दिया गया। इन सहयोगियों में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और Jordan जैसे देश शामिल हैं। अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस तीनों ही पश्चिमी देश हैं, लेकिन मध्य पूर्व के एक मुस्लिम देश Jordan की ओर से ईरान के ड्रोन और मिसाइल हवा में मार गिराने की घटना के बाद न केवल Pakistan बल्कि दुनिया भर के अलग-अलग मुस्लिम देशों में सोशल मीडिया पर बहुत लोगों ने हैरत जताई है। कुछ लोगों ने Jordan की आलोचना भी की है। Pakistan में Jordan social media platform X पर टॉप ट्रेंड पर साबित हुआ। इसके बारे में Pakistan के ऊपरी सदन यानी सीनेट के पूर्व सदस्य और जमात इस्लामी के नेता मुश्ताक अहमद खान की ओर से Jordan के शाह अब्दुल्लाह द्वितीय की एक तस्वीर पोस्ट करते हुए उनके लिए नकारात्मक शब्द इस्तेमाल किए गए। मुश्ताक की इस पोस्ट पर 26 लाख से ज्यादा लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने आजाद डिजिटल नाम के प्लेटफॉर्म से इस बारे में कहा कि Jordan के शाह को कभी ये सद्बुद्धि नहीं आई कि वो इजराइल की मिसाइल, ड्रोन और जहाजों को रोके, लेकिन ईरान ने इजराइल पर मिसाइल और ड्रोन से हमला किया तो उसे नाकाम कर दिया गया। मुझे ये बहुत बुरा लगा।
वहीं Pakistan ही नहीं बल्कि यहां तक कि Jordan में भी इस कार्रवाई की आलोचना हो रही है। वहां कुछ सप्ताह पहले एक अमरीकी दूतावास के बाहर इजरायली विरोध प्रदर्शन हुआ था। आपको यह भी ध्यान होगा कि Jordan में हर पांच में से एक व्यक्ति के पूर्वज का संबंध फिलिस्तीन क्षेत्र से है। Jordan के शाह अब्दुल्ला द्वितीय की पत्नी महारानी रानिया भी फिलिस्तीन से संबंध रखती हैं। वो हाल में गाजा में गंभीर होते मानवीय संकट के बारे में आवाज उठाती रही हैं। भौगोलिक दृष्टि से Jordan मध्य पूर्व में एक बहुत संवेदनशील स्थान रखता है। Jordan की सीमाएं सऊदी अरब, इराक और सीरिया के अलावा इजराइल और वेस्ट बैंक से भी मिलती है। Jordan ने फिलिस्तीनी क्षेत्र और सीरिया से अब बड़े पैमाने पर लोग शरण शरण ले चुके हैं।